नमस्कार, मैं Balkrishna muley एक बार फिर हाजिर हूँ शहर के गलियारों में हो रही ताजा चर्चाओं के साथ। और आइए सबसे पहले बात करते हैं प्रभात झा के बाद अब कांतिलाल भूरिया की। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष बदले जाने की विस्फोटक कवायद के बाद अब प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष के बदले जाने की सुरसुरी भी चल पड़ी है। कांग्रेस पार्टी के गलियारों में यह चर्चा जोर पकड़ रही है कि बीजेपी ने अपने सक्रिय अध्यक्ष प्रभात झा को ही बदल दिया, फिर हम अपने निष्क्रिय प्रदेश अध्यक्ष भूरिया को आखिर कब बदलेंगे? अब कांग्रेस का आम कार्यकर्ता परेशान है और चिंतन कर रहा है, हमारा क्या होगा।
कांग्रेस और भाजपा में क्या अंतर है? ज्यादा पचड़े में न पड़ते हुए समसामयिक बात की जाए तो ये भी कहा जा सकता है कि कांग्रेस में प्रदेश अध्यक्ष तय होने से पहले ही इतना विवाद खड़ा हो जाता है कि दिल्ली भोपाल एक हो जाए। अब बात बीजेपी की करते हैं। बीजेपी अनुशासन और संगठन का राग अलापते अलापते वो सब कर गुजरती है जो वो करना चाहती है। कांग्रेस अपने सहयोगी पार्टी बीजेपी से प्रदेश अध्यक्ष बदले जाने के मामले से बहुत कुछ सीख सकती है। कांग्रेस पार्टी के गलियारों में चल रही चर्चाओं पर भरोसा करें तो कांग्रेस नेता ये कह रहे हैं कि देखो, बीजेपी ने बगैर सार्वजनिक विरोध दर्ज करवाए ही प्रभात झा को भाजपा प्रदेश अध्यक्ष पद से कब घर का रास्ता दिखा दिया, किसी को पता ही नहीं चला। यहाँ तक कि स्वयं झा को भी नहीं पता चला। जबकि झा चार माह से एक सूत्रीय कार्यक्रम यानी पुनः अपनी ताजपोशी की बाट जो रहे थे और एक हम कांग्रेसी हैं, जब हमारे यहाँ विरोध होता है तो भी हमें सुनने वाला कोई होता ही नहीं। बीजेपी ने एक सक्रिय नेतृत्व को अक्षम मान समय रहते हटा दिया और हम यानी कांग्रेस हैं कि कई उपचुनाव भूरिया की अगुवाई में हारने के बाद भी उन्हें हटाने की हिम्मत ही नहीं जुटा पा रहे हैं। प्रभात झा के छुट्टी के बाद कांग्रेस भी अंदर ही अंदर मंथन करने में जुट गई है। कहा यह भी जा रहा है कि कार्यकर्ताओं की चिंता की चिंता पार्टी को है। वो जयपुर में होने वाले कांग्रेस की बैठक में मध्य प्रदेश को लेकर निर्णय लेने का अभी मूड भी बना रही है। भूरिया फिर झाबुआ तक सीमित हो जाएंगे। प्रदेश में दो नेताओं में से एक को जिम्मेदारी मिलने की भी चर्चा की जा रही है। अभी भूरिया का विरोध करने वाले खेमे ने ऊपरी तौर पर बेहद शांति का माहौल बना रखा है, जबकि सही अर्थों में इसे तूफान से पहले की शांति भी कहा जा रहा है। जिस तरह बीजेपी के एक धड़े ने झा को हटाने के लिए ऐसी खिचड़ी पकाई कि पार्टी अध्यक्ष रहते हुए भी सीटी की आवाज पास बैठे झा भी सुन न सके। कुछ ऐसा ही कांग्रेस आने वाले समय में यानी संक्रांति के बाद कर सकती है। कांग्रेस ने प्रदेश अध्यक्ष के मामले में बीजेपी से सीख लेने का मन जो बना लिया है, बस पार्टी को सही समय का इंतजार है।
भाई हम तो कुछ नहीं कह रहे हैं, बल्कि कांग्रेस पार्टी के गलियारों में ही झा एपिसोड के बाद भूरिया को लेकर जितनी भी चर्चा की जा रही है, उतनी चर्चा तो शिवराज के हैट्रिक बनाने के लिए ही काफी है।
मंडी चुनाव में उतरे कांग्रेस और बीजेपी समर्थित उम्मीदवार शहरी मतदाताओं के कारण बेहद परेशान है। बेचारे उम्मीदवार गांव में तो धूम धड़ाके से जनसंपर्क पूरा कराए, लेकिन शहर में ठंडे पड़ गए। अब मतदान को लेकर नेता हैरान और परेशान है। आधे तो रह ही गए, अब क्या होगा?
मंडी चुनाव को लेकर अब अंतिम क्षण में उम्मीदवारों के मन में एक ही कसक है कि वो चाह कर भी सारे मतदाताओं तक नहीं पहुंच पाए। बीजेपी हो या कांग्रेस, चारों मंडियों पर कब्जे के लिए दिन रात मेहनत कर रही है। रात के बाद मतदान के पूरे दिन भी मतदाताओं को सेट करने का काम तेजी से चलेगा, लेकिन उम्मीदवारों के लिए वो मतदाता चिंता का विषय बने हुए हैं जो शहरी क्षेत्र में रहते हैं। कहा जा रहा है कि 33 प्रतिशत मतदाता वो हैं जिन्होंने अलग अलग गांवों में जमीन खरीदकर अब मतदान का अधिकार पा लिया है। उम्मीदवारों के सामने सबसे बड़ी चुनौती तो शहरी मतदाताओं के स्थायी पते की है। हालांकि खरीदी रिकॉर्ड के आधार पर उम्मीदवारों ने अंतिम क्षणों में नेट की सहायता से कुछ पते भी निकलवा लिए तो उनके सामने उनसे अप्रोच करने की समस्या गांव के नेताओं के जहन में है। जो आंकड़ा मंडी चुनाव में मतदाताओं का शहरी क्षेत्र से आया है, उससे ये तो तय है कि चुनाव अब बगैर शहरी मतदाता के नहीं जीता जा सकता। इसके लिए दोनों दल अपने अपने शहरी नेताओं की मदद ले रहे हैं, लेकिन ग्रामीण बूथों पर ले जाकर इन मतदाताओं से वोट कराना दोनों ही दलों के लिए एक बड़ी चुनौती बन गया है। ऐसे में मंडी चुनाव में उतरे उम्मीदवारों का एक पैर गांव तो दूसरा पैर शहर में है और मन में एक ही कसक, कब शहरी मतदाताओं से आशीर्वाद मिल जाए और वो विजयश्री को पा जाएं।
राजनीति में बहुत कम नेता है जो अपने लक्ष्य पर केंद्रित होकर काम करते हैं। ऐसा ही एक नाम है विधायक सुदर्शन गुप्ता का। अब गुप्ता प्रदेश की राजनीति में भी दखल दे सकते हैं, लेकिन वो अर्जुन की तरह अपने लक्ष्य पर ही केंद्रित है। चौथी बार जनदर्शन पर निकले हैं। हालांकि बड़ी दुख की बात यह है कि भगत सिंह के क्षेत्र में समस्याएं आज भी जस की तस है।
बस मैं और मेरी विधानसभा, यही मूल मंत्र है बीजेपी के भगत सिंह यानी विधायक सुदर्शन गुप्ता का। सुदर्शन अब एक नंबर विधायक में चौथी मर्तबा सुदर्शनी प्रभाव दिखाने निकल पड़े हैं। सुदर्शन को उन विधायकों में शुमार किया जाता है जो अपने लक्ष्य पर केंद्रित होकर काम करते हैं। हालांकि सुदर्शन चाहें तो पूरे शहर की भीड़ अपने घर खड़ी करवा सकते हैं, लेकिन पार्टी की गाइडलाइन पर हमेशा खरे उतरने वाले सुदर्शन अपने मतदाताओं के प्रति भी उतने ही गंभीर और जिम्मेदार माने जाते हैं। हमेशा जमीन पर कार्यकर्ताओं से घिरे रहने वाले सुदर्शन अब तक तीन बार अपने मतदाताओं की परिक्रमा कर चुके हैं और चौथी बार मैदान में हैं।
सुदर्शन फिर 15 दिसंबर से पूरे लवाजमे के साथ अपना चुनावी बिगुल बजा चुके हैं। सुदर्शन गुप्ता चुनाव जीतने के बाद मतदाताओं के बीच सबसे ज्यादा बार जाने वाले आदर्श विधायक कहे जा सकते हैं। विधायक जी चार दिनों से मैदान में है, मतदाताओं से वे मिल भी रहे हैं, लेकिन समस्याएं हैं कि जो पिछले जनदर्शन के दौरान उठी थी वो कि वो आज भी कायम है। विधायक जी को देख लोग उन्हें गंदगी दिखाते हैं, महिलाएं आगे आती है तो छेड़छाड़ और शराब बिकने की शिकायतें करती है। विधायक जी का व्यक्तित्व ही ऐसा है कि चाहकर भी क्षेत्र की गुंडागर्दी कम नहीं कर पा रहे हैं। 15 जनवरी तक चलने वाली परिक्रमा में बीजेपी का ये भगत सिंह चार कदम आगे पहुंच जाएगा। विधायक सुदर्शन की तारीफ अब की बार विधानसभा के स्पीकर ईश्वरदास रोहानी भी कर चुके हैं। सुदर्शनी सक्रियता पार्टी के गलियारों में चर्चा का विषय है। 2013 के लिए टिकट की मारामारी फिर रहेगी। ऐसे में भगत सिंह जैसे विधायक चुनाव में सबसे ज्यादा फायदे में रहेंगे। सुदर्शन के इस रूप को देख सत्ता के मद में डूबे कुछ जनप्रतिनिधियों की याद वोट देने वालों को आ रही है। वो अपने मतदाताओं को भूल चुके हैं। ऐसे में सुदर्शन एक बार फिर जिले की नौ विधानसभाओं में सबसे आगे हैं।
बात करते हैं चिंता करने वाली अफसर यानी वीरेंद्र सिंह की। वीरेंद्र सिंह नेक दिल इंसान है, ये तो उन्हें जानने वाले बखूबी मानते हैं, लेकिन वो अपनों के दर्द को किस तरह खुद खड़े रहकर बांटते हैं ये पहली बार ही देखने में आया। दरअसल लोकायुक्त पुलिस की टीम सड़क दुर्घटना में लहूलुहान हुई तो लोकायुक्त एसपी वीरेंद्र सिंह अभिभावक की भूमिका में आ गए। एक वीरेंद्र सिंह और दस दस घायल, लेकिन तीमारदारी ऐसी कि कोई मातहत नहीं कह सकता कि उनका अपना कोई नहीं।
चार हजार की रिश्वतखोरी करते महिला सरपंच को ट्रैप करने वाली लोकायुक्त पुलिस की टीम सड़क दुर्घटना का शिकार हुई तो विभाग में हड़कंप सा मच गया। इस टीम में वे सारे अफसर, निरीक्षक, प्रधान आरक्षक और आरक्षक शामिल थे जिन्हें मध्य प्रदेश पुलिस को नाज है। जैसे ही धार से लौटते वक्त ट्रक और टवेरा की आमने सामने भिड़ंत हुई तो सभी सहम गए। लोकायुक्त डीएसपी बीएस परिहार सबसे पहले संभले। पैर में चोट आने के बाद भी उन्होंने ट्रक पकड़ा, पुलिस को फोन लगाया और 108 से सभी घायल साथियों को लेकर वे इंदौर पहुंचे। इंदौर आते ही अस्पताल में कमान संभाली वीरेंद्र सिंह ने। साहब यानी वीरेंद्र सिंह यहाँ पद की औपचारिकता छोड़ सीधे अभिभावक के रूप में नजर आए। फिर वीरेंद्र सिंह परिहार हो या फिर दौलत सिंह गुर्जर, सभी के लिए परेशान नजर आए। वो लगातार चलते उपचार में इस डॉक्टर के पास से उस डॉक्टर के पास पूरी चिंता से पहुंचे और दर्द से कहरा रहे अपनों को हिम्मत दिलाई। दरअसल इस फिक्री के कई और भी कारण हैं। जिस तरह वीरेंद्र सिंह के परिहार दिल अजीज कहे जाते हैं, उतने ही वो दौलत सिंह गुर्जर की कार्यकुशलता से सालों से प्रभावित हैं।
वीरेंद्र सिंह ने उनकी भी उतनी ही फिक्र की जो प्रधान आरक्षक और आरक्षक थे। वीरेंद्र सिंह पूरे समय अस्पताल में ही मौजूद रहे। साहब के घंटों की तीमारदारी दसियों घायल मातहतों के दिलों पर आज राज कर रही है। घायल अफसर और मातहत बहते खून में भी अपने साहब का दिल रखने के लिए यही कहते रहे कि कहीं चोट नहीं लगी है, जबकि सच्चाई तो ये है कि कोई फूटा मुंह घंटों तक सिलवाता रहा तो कोई टूटे पैर में प्लास्टर लगवाता रहा, लेकिन जुबान से अफसर और मातहत दोनों ही मिलकर एक दूसरे को राहत ही दे रहे थे। हालांकि राजधानी में बैठे लोकायुक्त साहब ने भी अपने चिंता करने वाले एसपी वीरेंद्र सिंह की मदद से सभी घायलों के जल्द ही स्वस्थ होने की कामना की है।
और अंत में बात करते हैं इंदौर नगर निगम की। इंदौर नगर निगम में उपायुक्त रहे अशोक खराटे की जादूगरी का खामियाजा अब वो लोग भुगतेंगे जिन्होंने खराटे को मालामाल तो कर दिया और खुद मुसीबत में आ गए। एमआईसी के बगैर सहमति के डिवाइडर पर होर्डिंग्स टांगने वालों पर अब निगम की तिरछी निगाहें। हालांकि खराटे के हाथों ठगाए लोगों का कहना है कि निगम को पहले खराटे को कटघरे में खड़ा करना चाहिए, जबकि निगम उन्हें घेर रहा है जिन्होंने एक समय निगम की ही मदद की थी।
हम पहले भी कह चुके हैं, इंदौर नगर निगम के गलियारों में विकास कार्यों की चर्चा कम और यहां होने वाली जादूगरी पर बहस कुछ ज्यादा होती है। ऐसा कोई दिन नहीं जाता जब किसी मुद्दे पर यहां किसी तरह की कोई सार्थक और सकारात्मक बहस न हो। निगम के गलियारों में छोटे मोटे लेन देन की चर्चाएं होना तो आम बात है, लेकिन कुछ बड़े मामलों की चर्चाएं भी आए दिन होने लगी हैं। एक बार फिर निगम को कथित तौर पर चूना लगाने वाले उपायुक्त अशोक खराटे की कारगुजारियों की गूंज एमआईसी के गलियारों में है। एमआईसी ने खराटे के किए दोष को उन लोगों पर मढ़ दिया जिन लोगों ने खराटे के कहने पर पहले डिवाइडरों में पौधे लगाने के लिए आर्थिक सहायता दी और फिर बाद में एक बाहरी एग्रीमेंट के चलते खुद के विज्ञापन बोर्ड लगवा बैठे। सभापति राजेंद्र राठौर की चिट्ठी पत्री ने ऐसा असर दिखाया कि खराटे तो बच गए, लेकिन काम में वो आ गए जो पहले से खराटे के कराए सौंदर्यीकरण के नाम पर धोखा खाए बैठे हैं। खराटे ने शासन के नियमों के विपरीत जाकर काम किया है। पौधे क्रय करने के मामले में खराटे पहले से कटघरे में खड़े हैं और ये आरोप भी सही साबित हो गया है कि उन्होंने रोड डिवाइडरों को गोद देने के मामले में एमआईसी की कोई स्वीकृति ही नहीं ली थी। अब जाकर एमआईसी की नींद खुली तो उन्होंने खराटे को छोड़कर उन पर निशाना साध दिया जिन्होंने डिवाइडरों पर होर्डिंग्स लगा रखे हैं। अब खराटे के लगाए लाखों के पौधे उनकी निगम से रवानगी के साथ ही सूख गए हैं। ये मामला भी यातायात घोटाले की तरह ही निगम के अन्ना यानी सभापति राजेंद्र राठौर ने उछाला था और कार्रवाई हो गई। हालांकि सभापति वो काम नहीं करा पाए जिसे वो कराना चाहते हैं। राठौर उस खराटे को सबक सिखाना चाहते हैं जिसने निगम के नाम पर खेल किया है और अभी तक बचे हुए हैं। सभापति के पास खराटे से जुड़े दस्तावेज पहले से मौजूद हैं। सभापति ने अपने स्तर पर कार्रवाई के लिए मामला एमआईसी के साथ साथ निगम कमिश्नर की ओर अग्रसर किया था, जिसमें अभी केवल वो लोग काम में आ गए हैं।
जिन्होंने खराटे पर भरोसा किया था, लेकिन खराटे अभी भी पूरी तरह सुरक्षित हैं। तो क्या सोच रहे हैं सभापति जी? संवैधानिक पद ही कहता है, चुप न बैठो, जहां जो गलत हो रहा है उस पर लगाम कसो, क्योंकि निगम में आप ही ऐसे शख्स हैं जो किसी भी दल के न होकर सदन के मुखिया बन बैठे हैं। ऐसे में आस भी आप ही से रहेगी।
अब आप Galiyaron से के सभी अंकों को एक साथ यूट्यूब पर इंदौर डीजी न्यूज टाइप करके भी देख सकते हैं। Galiyaron से के आज के अंक में फिलहाल इतना ही। ताज़ा खबरों के लिए आप देखते रहिए DIGI NEWS.